नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राहु के दोष। अगर आपकी कुंडली में राहु दोष है तो उसके निवारण के लिए कुछ घरेलू उपाय हैं। मेरी इस Video के दौरान आप जानिए उन उपायों के बारे में जिससे आप घर बैठे अपने राहु दोष को निवारण कर सकते हैं। हिंदू धर्म में राहु और केतु दो ग्रह माने जाते हैं। कहते हैं कि कुंडली में दोष उत्पन्न करते हैं, लेकिन राहु और केतु एक असुर है, एक ही है जिसका नाम राहु और केतु है। समुद्र मंथन आप तो सभी जानते होंगे। समुद्र मंथन के दौरान अमृत और विष दोनों ही निकले थे, जिसमें से अमृत देवताओं के लिए था और जो विष था वो असुरों के लिए था। लेकिन एक असुर ने रूप देवता का धारण करके देवताओं के बीच में बैठ गया और उस दौरान उसने अमृत पिया। जैसे ही विष्णु भगवान को पता चला कि वह एक असुर है तो उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से उसका धड़ सर से अलग कर दिया। उस कारण से नाम उनका राहु और केतु पड़ा। सर है वह राहु है और जो धड़ है वो केतु है, और यह कुंडली में दोष उत्पन्न करते हैं। इन्हीं दोष के निवारण से लोग परेशान भी हो जाते हैं। इनका निवारण आप घर बैठे कर सकते हैं। यदि आप मांसाहारी भोजन करते हैं तो आप उसे शनिवार को बिल्कुल ना करें। आप शनिवार के दिन पूर्णतः शाकाहारी भोजन करें। अगर आपकी कुंडली में राहु और केतु का दोष है तो ऐसा करने से आपकी कुंडली में राहु और केतु का दोष का निवारण हो सकता है। यदि आपकी कुंडली में राहु और केतु जमकर बैठ गए हैं तो आप भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं। उनकी रोज सुबह पूजा कीजिए और पूजा करने के बाद भगवान शिव के मंत्र यानी कि ओम नमः शिवाय का 21 बार जप करें। ऐसा करने से राहु और केतु का दोष आपको सताएगा नहीं। आप राहु केतु के लिए शांति पूजा भी करवा सकते हैं। आप घर में उस पूजा का आयोजन करें और उस पूजा को सुख समृद्धि से समाप्ति भी दें। इससे ऐसा करने से आपके घर में सुख भी आएगा, राहु केतु के दोष का निवारण हो जाएगा। से यानी कि राहु और केतु से परेशान हैं, कहते हैं इस मंदिर के दर्शन करने से आपके दोष यानी कि राहु और केतु का जो भी दोष है वह सब हट जाएगा और काफी हद तक आपकी कुंडली में सुख आएगा। यदि आपकी कुंडली में राहु और केतु हैं तो उनका निवारण करने के लिए आप शनिवार को दान दे सकते हैं, जैसे सरसों का तेल हो गया या फिर नारियल हो गया या केला हो गया, इनमें से कोई भी फ्रूट या फिर सरसों का तेल तो आप शनिवार को दान दे ही सकते हैं और गरीबों को भोजन भी खिलाएं।
क्योंकि कहा जाता है कि ये दोष यानी कि राहु और केतु भगवान शनि के ही एक निवारण है। अगर आप भगवान शनि की पूजा करते हैं तो आप राहु और केतु के दोष से भी निवारण पा सकते हैं। तो ये थे वह उपाय जिन उपायों को करने से आप राहु और केतु के दोष का निवारण पा सकते हैं। मेरी इस Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।